हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel spread happiness. आज ये excel की पांचवी क्लास है, पार्ट फाइव। इसमें हम आपको conditional formatting और स्टाइल के बारे में बताने वाले हैं। excel में ये चीज़ बहुत ज़रूरी है, अगर excel में आपने ये नहीं सीखी तो आपको बहुत सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। इसलिए छोटी छोटी चीज़ें जो आज होम टेप पर है, इतना पूरा भाग कंडीशनिंग वाला हम यहाँ पर सीखेंगे। excel में कंडीशनिंग, फॉर्मेटिंग और स्टाइल ये बहुत ही काम के बटन होते हैं। इनके अंदर जो भी यहाँ पर शॉर्टकट दिए रहते हैं ये excel में बहुत यूज़ होते हैं। तो आइए सीखते हैं। अगर इनको नहीं सीखा तो आपका बहुत सारा excel का जो काम है आपका बहुत सारा समय ले लेगा, मैनुअल हो जाएगा। तो उसको समय को बचाने के लिए हमें यहाँ पे ये सारे जो छोटे-छोटे कीवर्ड्स होते हैं इनका यूज़ यहाँ पे हम करेंगे और इनका जो यूज़ है वो आज हम यहाँ पर सीखेंगे। देखिए, आपको समझाने के लिए मैंने पहले से एक सीट बना के रखी है। मान लीजिएगा यहाँ पर conditional formatting के लिए यहाँ पे हमने पहले से आपके लिए डाटा बना के रखा है। इसके में जो हाईलाइट सेल्स रूल्स हैं इनको हम ऐसे समझेंगे। देखिएगा यहाँ पे मेरी एक कंपनी है स्प्रेड हैप्पीनेस प्राइवेट लिमिटेड। उसमें मान लीजिए कि इतने कर्मचारी काम करते हैं, उनका आईडी नंबर ये है और उनकी सैलरी ये है। ठीक है, अब मेरे बॉस ने कहा है कि इसमें से उनकी सैलरी हाईलाइट करो जिनकी सैलरी छः हज़ार के ऊपर। इस सारे डेटा में से हम उनकी सैलरी हाईलाइट करना है जिनकी छः हज़ार से ऊपर है। तो उसके लिए हम क्या फॉर्मेटिंग यूज़ करेंगे। अब यहाँ पर जिनकी सैलरी छः हज़ार से कम है, सबसे पहले हम इस पूरी सेल को हाईलाइट कर लेंगे। उसके बाद में हम यहाँ conditional formatting पे क्लिक करेंगे, हाईलाइट सेल्स और उसके बाजू में ग्रेटर देन पे क्लिक करते हैं। यहाँ पे ऑलरेडी कुछ लिखा हुआ है पहले से, इसको हम डिलीट करते हैं। चूँकि हमें अपना डेटा चाहिए इसलिए हमारा क्या है छः हज़ार, तो हम यहाँ पे छः हज़ार टाइप करेंगे। और यहाँ आप देखिएगा यहाँ जो छः हज़ार के ऊपर हैं जो मतलब वो सारे कलर में आ गए, जो छः हज़ार के नीचे हैं वो यहाँ पे हाईलाइट हो गए हैं विदाउट कलर। यहाँ पर एक और ऑप्शन होता है, यहाँ देखिएगा light red fill with dark red text, मतलब अगर आप यहाँ पे चाहें तो उसको कलर भी, जैसे मान लीजिए मैंने यहाँ पे येलो कर लिया तो यहाँ पे जो बाकी के लोग हैं येलो में आ जाएंगे, जिनकी छः हज़ार से ऊपर सैलरी है वो येलो में आ गए, बाकी के सारे ये आ गए। इसके अंदर और भी कई कलर होते हैं, जैसे रेड टेक्स्ट हो गया यहाँ पर, अभी देखिए प्रॉपर रेड में आ जाएगा ये, है ना। तो आप बारी बारी से यहाँ पे इसको चेक कर सकते हैं कि किस कलर में चाहिए, आपको कैसा चाहिए है। और यहाँ पे कस्टम फॉर्मेट भी होता है, यहाँ पे आप अपने हिसाब से भी कुछ फॉन्ट वगैरह यूज़ कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे मान लीजिए मैंने इटैलिक फॉर्म फॉन्ट यूज़ कर लिया, अगर इसको ओके करते ही यहाँ पे हम साइज़ भी ले सकते हैं, फॉन्ट का साइज़ यहाँ पे कौन सा आपको फॉन्ट चाहिए है। अगर हम इसको ओके करते हैं तो यहाँ देखिएगा ये इटैलिक में, इटैलिक मतलब थोड़ा सा ये टेढ़ा टेढ़ा यहाँ पर हो जाता है। तो इस तरीके से हम अपने हिसाब से भी इसको कस्टम कर सकते हैं इस फॉर्मेटिंग को। तो ये क्या जो conditional formatting है इसका काम यही है। अब सेकंड नंबर पे हम आते हैं, मान लीजिएगा मेरे बॉस ने कहा है कि जिनकी सैलरी पंद्रह हज़ार से ऊपर है या पंद्रह हज़ार से कम है, सॉरी पंद्रह हज़ार क्योंकि हमने अभी पे ऊपर वाले में किया था। अब हम करेंगे जिनकी सैलरी पंद्रह हज़ार के ऊपर है उनकी सैलरी यहाँ पे हाईलाइट हो जाए। सेम वही चीज़ करेंगे हम, conditional formatting में जाएंगे, हाईलाइट्स में जाएंगे और ये लेस देन में जाएंगे, ठीक है। अब मान लीजिए यहाँ पे मैंने लिखा पंद्रह हज़ार, ठीक है। अब जिनकी सैलरी पंद्रह हज़ार से कम होगी उनका देखिएगा, यहाँ पे देखिए हमने पंद्रह हज़ार यहाँ पर टाइप कर दिया और हमने ओके कर दिया। ये देखिए जिनकी भी पंद्रह हज़ार से कम है वो सारे यहाँ पे हाईलाइट हो गए, ये देखिए, ठीक है। इसको सेम हम वैसे ही फॉर्मेटिंग इसकी चेंज कर सकते हैं, जैसे अभी हम लोगों ने की थी लेस देन में जाएंगे हम, यहाँ पर इसका टेक्स्ट कलर भी जिस जो हाईलाइट कलर है उनके यहाँ पे हम रेड येलो ग्रीन जो चाहें वो भी ले सकते हैं। देखिए यहाँ पे हमने ग्रीन सेलेक्ट किया तो यहाँ पे ग्रीन रंग हो गया है। इसके अलावा भी आप कस्टम कर सकते हैं, आप अपने हिसाब से कस्टम फॉर्मेट पे जाके इसमें कस्टम मतलब जो चाहे वैसा फॉर्मेटिंग यहाँ पे कर सकते हैं। अगर आप कस्टम फॉर्मेटिंग करते हैं तो देखिएगा यहाँ पे फॉन्ट साइज स्टाइल है, साइज़ है, रेगुलर चाहिए, इटैलिक चाहिए, बोल्ड चाहिए, बोल्ड इटैलिक, जो भी आपको चाहिए यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं, वो वहाँ पे सारा अप्लाई हो जाएगा। इस तरीके से हम लेस देन का यूज़ यहाँ पर करते हैं। इसी के साथ हम आगे देखते हैं, अगर मान लीजिए कि मेरे बॉस ने कहा है कि जिन लोगों की सैलरी है ना दस हज़ार से लेके अठारह हज़ार के बीच में है उनको हाईलाइट करना है, तो हम यहाँ पे बिटवीन पर जाएंगे, हाईलाइट्स के साथ बिटवीन पे जाएंगे, बिटवीन में क्लियर करेंगे जिनकी सैलरी हमारी पंद्रह से अठारह या मान लीजिए छः से हम अठारह कर देते हैं, छः हज़ार से अठारह हज़ार के बीच में है, उनको यहाँ पर वो हाईलाइट कर देगा। ठीक है, देखिएगा जिनकी भी सैलरी छः से अठारह के बीच में वहाँ पे उसने यहाँ पे हाईलाइट कर दिया है। ठीक है, अब हमारे आगे की conditional formatting में आता है कि जिनकी भी सैलरी इक्वल टू मतलब बराबर है। मान लीजिए यहाँ पर मेरे बॉस ने कहा है, सेम चीज़ यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैंने एक सीट और बनाई है। यहाँ पर मान लीजिए आपको ये बोला गया है कि इस पूरी सीट में से आ, किसने कितना ज़्यादा सेल किया। मान लीजिए किसी ने कहा है कि किसने यहाँ पे सात हज़ार से लेके बीस हज़ार तक सेल की है, तो इसका पता भी हम बिटवीन फार्मूला से निकाल सकते हैं। देखिएगा सबसे पहले हम इस सीट को सिलेक्ट करेंगे, conditional formatting पर हाईलाइट्स, हाईलाइट्स में यहाँ पे हम बिटवीन पर जाएंगे। यहाँ पर मान लीजिए हमें सात हज़ार से लेके बीस हज़ार, सात हज़ार से लेके सत्रह हज़ार मान लीजिए सत्रह ले लेते हैं यहाँ पर, सात हज़ार से लेके हम यहाँ पे सत्रह हज़ार तक, ठीक है, वो सारे जो हैं वो हाईलाइट जो भी है हमारे वो मान लीजिए ग्रीन कलर में आ जाए। ओके करेंगे। यहाँ पे देखिए सात से लेके सत्रह हज़ार तक जिन्होंने भी सेल की है इस पाँच से छः महीने में, उन सारे लोगों की यहाँ पे जो सेल है वो हाईलाइट हो गई। किनकी, जिनकी डेटा हम चाहते थे। हमने क्या इनपुट किया था सात से लेके सत्रह तक। इसको अगर आप यहाँ पे थोड़ा चेंज भी करेंगे, मान लीजिए बारह हज़ार है, इसमें आप अगर मान लीजिए दो हज़ार यहाँ करते हैं तो आप देखिए अभी सेल हाईलाइट है, लेकिन जैसे ही हम बाहर क्लिक करेंगे अनहाईलाइट हो जाएगी। क्यों? क्योंकि जो हमने हाईलाइट पे क्या डाला था कि सात से लेके सत्रह तक की जिनकी भी सेल है वो हाईलाइट हो जाए। इसी तरीके से मान लीजिए अनहाईलाइट सेल है, इसको अगर हम आठ हज़ार करते हैं और बाहर क्लिक करते हैं, अभी ये देखिए किसी भी कलर में नहीं है, हाईलाइट नहीं है, लेकिन हमने यहाँ पर आठ हज़ार डाल के बाहर क्लिक किया तो ये हाईलाइट हो गई है। तो इस तरीके से भी हम किसी भी सीट का डेटा हाईलाइट कर सकते हैं। अब आगे देखिएगा, इसमें आगे की फॉर्मेटिंग में जो है वो है इक्वल टू। इक्वल टू के लिए हमने क्या करेंगे, यहाँ पे सारा डेटा को हाईलाइट करेंगे यहाँ पे वापस से, और conditional formatting पर हाईलाइट्स पे हम इक्वल टू पर जाएंगे। इक्वल टू में होता है कि इसके बराबर जो हो, जो भी हम पर्टिकुलर डेटा यहाँ पे देंगे उसके बराबर जो भी डेटा यहाँ पे एंट्री होगी वो वो हाईलाइट कर देगा। देखिए मान लीजिएगा हमने कहा यहाँ पे फिफ्टी टू, बावन सौ, ठीक है, इसको हाईलाइट करना है। अब आप यहाँ देखेंगे यहाँ पे जितने भी फिफ्टी टू की सेल होगी ये सारी हाईलाइट यहाँ पर हो जाएगी।
अब आगे देखिए, आगे का फॉर्मेटिंग में हमारे जो है वो हाईलाइट्स में आएगा टेक्स्ट डेक्ट कंटेंट। मतलब यहाँ पर जो हम अभी डेटा सर्च कर रहे थे वो नंबरिंग से कर रहे थे, पर आप इसको टेक्स्ट के थ्रू भी हाईलाइट कर सकते हैं। मान लीजिए टेक्स्ट को हम यहाँ पर सिलेक्ट करते हैं, वापस यहाँ पे conditional formatting, देखिए ये सारे जो बटन है एक दूसरे से जुड़े हुए हुए हैं। टेक्स्ट कंटेंट में जाएंगे, मान लीजिए किसी भी नाम से हम किसी को सर्च करना चाहते हैं कि किसी पर्टिकुलर नाम के जो व्यक्ति हैं वो सारे हाईलाइट हो जाएं। यहाँ पे मान लीजिएगा हमने ऋतु, ऋतु टाइप करा और हम चाहते हैं कि ऋतु नाम का जो भी एम्प्लॉय हमारे कंपनी में काम करता है वो रेड से हाईलाइट हो जाता है, हो जाए। तो देखिए यहाँ पे ऋतु नाम के दो व्यक्ति हैं, है ना, उन दोनों का डेटा यहाँ पे हाईलाइट हो गया है। इस तरह से हम नंबर के अलावा टेक्स्ट से जो डेटा हाईलाइट करते हैं उसको टेक्स्ट डेट कंटेंट के अंतर्गत करते हैं। अब इन सबको पहले तो हम सारा क्लियर कर देते हैं। इसके अंदर जितनी भी फॉर्मेटिंग है उसको क्लियर आप कहाँ से करेंगे, उसको यहीं से ही क्लियर कर पाएंगे। आप देखिए conditional formatting के अंतर्गत सबसे नीचे बीच में क्लियर रूल्स आएगा। इसमें क्लियर रूल्स के अंतर्गत फ्रॉम एंटायर सीट, हमने सारे सीट से सारे रूल्स को रिमूव कर दिया ताकि हम आप, आपको आगे के रूल्स बहुत अच्छे से समझा पाएँ। अब इसमें आगे देखते हैं कि जो फॉर्मेटिंग है इसके अंतर्गत हमारा क्या आएगा। इसके अंतर्गत हमारा लास्ट में आएगा duplicate value. Duplicate, duplicate value मतलब होता है कोई भी नंबर होगा या तो कोई भी टेक्स्ट जो डुप्लीकेट होगा, एक से ज़्यादा बार होगा, उसको हम हाईलाइट करने के लिए इसका यूज़ करते हैं। इसके लिए हम सारे, मान लीजिए हमें कोई नंबरिंग में जाना है, है ना, सारे सीट की नंबरिंग को हम सिलेक्ट करते हैं। उसके बाद में conditional formatting highlights duplicate value. अब डुप्लीकेट वैल्यू जितनी भी होंगी वो रेड विथ डार्क टेक्स्ट से हाईलाइट हो जाएंगे। ये देखिए जितनी भी डुप्लीकेट वैल्यू मतलब एक से बार जिन वैल्यू का जिनका डेटा यहाँ पे एंट्री हुआ है वो हाईलाइट हो जाएगा। इसके लिए आप कोई पूरी सीट भी सिलेक्ट कर सकते हैं, पर्टिकुलर नंबरिंग भी कर सकते हैं और टेक्स्ट भी कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ पर ये जो वैल्यू अगर हम इसको चाहें, ये मान लीजिए एट फाइव डबल जीरो है ना, इसको हम थोड़ा सा चेंज कर देते हैं। अब ये रेड से हाईलाइट हो रहा था, ये देखिए यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, ये हमने यहाँ पे करेक्शन किया है। बाहर हम क्लिक करते हैं तो ये अनहाईलाइट हो जाती है क्योंकि इसके जैसी डुप्लीकेट वैल्यू इस सीट में अवेलेबल नहीं है। ठीक इसी प्रकार हम किसी नाम को भी यहाँ पे सर्च कर सकते हैं।
इस तरीके से हम कोई भी डुप्लीकेट वैल्यू जो एक से दो बार होती है, हम यहाँ पे सर्च करके अपना काम आसान कर सकते हैं। यहाँ पे conditional formatting के अंदर हमने हाईलाइट सेल्स रूल्स को पढ़ा। अब इसके बाद बात करते हैं टॉप बॉटम रूल्स। इसमें क्या होता है, कोई भी टॉप टेन आइटम, हम चाहते हैं कि जो सबसे हाईलाइट टेन आइटम्स है वो यहाँ पे हाईलाइट हो जाए। किस तरीके से देखिएगा। अब conditional formatting में हम आगे चलते हैं। टॉप बॉटम रूल्स, इसमें लिखा है top ten item. Top ten item मतलब जो भी इस डेटा में सबसे टॉप के टेन आइटम होंगे, जैसे से जिसकी सैलरी सबसे ज़्यादा होगी उनको वो हाईलाइट कर देगी। मान लीजिए हमने यहाँ पे डेटा को सिलेक्ट किया है, conditional formatting में जाएंगे, हाईलाइट्स पे जाएंगे, सॉरी टॉप बॉटम रूल्स पे जाएंगे और टॉप टेन आइटम को करेंगे। तो टॉप टेन आइटम यहाँ पे देखिएगा उन्होंने हाईलाइट कर दिया। इस सीट में जिनकी भी सैलरी ऊपर से मतलब दस, नौ, आठ, सात, छः ऐसे करके एक तक, मतलब टॉप टेन हो गए, उनको वो हाईलाइट कर देगा। इस नंबर को आप कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। यहाँ पर आपने टेन लिखा है, मान लीजिए आपको लग रहा है कि कोई और कम को करना है, फाइव फाइव आइटम ही हाईलाइट्स हो, तो फाइव लोगों की सैलरी यहाँ पे हाईलाइट्स हो जाएगी। और कम को करना है और कम हो जाएगी। यहाँ पर मान लीजिए तीन लोगों की करनी है तो तीन लोगों की हो जाएगी। अब देखिए अगर हमने यहाँ पे फाइव किया, लेकिन यहाँ पर कितने लोगों की हाईलाइट हो रही है, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, सात लोगों की हाईलाइट हो रही है। क्यों हो रही है? क्योंकि इसमें से तीन लोगों की डुप्लीकेट है। देखिए सेम सैलरी है, ऐसे ही बारह हज़ार, ये बारह हज़ार, ये बारह हज़ार हो गई और ये बारह हज़ार हो गई। आप समझ गए? इसलिए इन लोगों की सैलरी हाईलाइट हो रही है। हमने पांच लोगों की एंट्री की है, फिर भी सात लोगों की एंट्री हाईलाइट हो रही है क्योंकि इनके डेटा सेम है। ठीक है, इसी तरह से हम आगे का नेक्स्ट जो हमारा है, ये देखिए conditional formatting में आएंगे हम टॉप टेन बॉटम। ठीक है, ये वाला टॉप टेन परसेंट, इसके बाद मैं आपको समझाऊंगी तो ज़्यादा अच्छे समझ में आएगा। Top ten item, top ten item में से जो भी नीचे से, मतलब नीचे से जो टॉप में जिनकी सैलरी ऊपर तक होगी उनके यहाँ पे टेन लोगों के नाम हाईलाइट हो जाएंगे। किसी किसी का यहाँ पे डुप्लीकेट वैल्यू है, सेम दो तरह की वैल्यू है, इसलिए ज़्यादा यहाँ पे डेटा हाईलाइट हो रहा है। इसको भी सेम हम यहाँ से बढ़ा सकते हैं, घटा सकते हैं। देखिए मान लीजिए हमने छः लोगों की की है, ठीक है, या हम चाहते हैं कि टॉप कोई भी एक जिसके सबसे ज़्यादा हाईलाइट है उसकी हो जाए, तो देखिए टॉप ये पांच लोगों की, चार लोगों की सैलरी सेम है यहाँ पर बॉटम में, सॉरी बॉटम में है, इसलिए ये पांच लोगों की सैलरी सबसे कम है, तो यहाँ पे ये हाईलाइट कर रहा है। इसको हम बढ़ा सकते हैं, यहाँ पे सेम वही है, हम किस कलर से उसको हाईलाइट करना चाहते हैं यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। इस सीट से हम सारे बीच बीच में रूल्स क्लियर करते जाएँगे ताकि आगे की सीट्स हमें बहुत अच्छे से समझ में आती जाए। नेक्स्ट conditional formatting में आएगा आपका टॉप टेन परसेंट, ठीक है। अब इसका क्या मतलब है टॉप टेन? देखिए पूरी सीट में जितनी भी रो और कॉलम होंगी आपकी नंबरिंग में जितना आपने डेटा सेलेक्ट किया होगा उतनी नंबरिंग सीट में से वो टॉप टेन मतलब उसका क्या परसेंट लिख लेगा, टेन परसेंट वो यहाँ निकाल के दे देगा। देखिए इस सारी सीट्स का रो और कॉलम का जितना भी टेन परसेंट होगा वो यहाँ पे निकाल देगा। सेम इसी तरीके से इसमें बॉटम से टेन परसेंट मतलब जिनकी कम सैलरी है ऐसे लोगों का जिनके दस परसेंट नीचे से लेके पूरे रो और कॉलम को मिला के जिनमें टेन परसेंट लिख लेगा जिनकी सैलरी का वो यहाँ पर वो निकाल के ऐसे टेन परसेंट देखिएगा। यहाँ पे जो पूरी सैलरी होती है रो यहाँ पे गिनते से एक दो तीन चार पाँच छः और एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, यहाँ छः और नौ, उसका जो टेन परसेंट होगा वो यहाँ पे उन्होंने निकाल के दे दिया। ये पूरी सीट का टेन परसेंट निकाल के देता है और जिस कलर में हम उसको हाईलाइट करना चाहें वो यहाँ पर ले सकते हैं। अब आगे आता है हमारा इसमें एबव एवरेज। एबव एवरेज मतलब होता है एवरेज के ऊपर जो है, जिनका एवरेज ऊपर का है उसके बारे में यहाँ पर बताएँगे। देखिए अब नेक्स्ट आता है हमारा एबव एवरेज। एबव एवरेज का मतलब होता है कि जो हमारा एवरेज है उसके ऊपर का जो भी डेटा होगा वो हाईलाइट होगा। देखिए सबसे पहले तो मैं आपको एवरेज निकाल के बताती हूँ। यहाँ पूरी सीट का एवरेज होता है, इसको हाईलाइट किया। यहाँ पे हम एवरेज के लिए फॉर्मूला लगाते हैं। सबसे पहले हम इक्वल का साइन लगाते हैं और ए और बी, देखिए ए बी को टाइप करते ही से यहाँ पे एवरेज का फॉर्मूला आ जाएगा, आप उसको एक्टिवेट कर सकते हैं। देखिए इस तरीके से। अब हम अपनी सारी सीट को यहाँ से लेके यहाँ तक सेलेक्ट करते हैं, उसके बाद कुछ नहीं करना है, ब्रैकेट क्लोज करेंगे और एंटर बटन दबाएँगे। देखिए इस वैल्यू का जो एवरेज आया है वो ये आया है, ठीक है। अब एबव एवरेज, एवरेज मतलब होता है इस सीट के इससे ऊपर का जो डेटा होगा वो हाईलाइट कर देगा, और बिलो एवरेज का मतलब होता है इस डेटा के नीचे का जो भी डेटा होगा वो शो, शो कर देगा। पहले तो हमने सबसे पहले सीट का एवरेज इसलिए निकाला ताकि आपको अच्छे समझ में आ पाए। अब देखिएगा इसको यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे और हम यहाँ पर conditional formatting में एवरेज पर जाएंगे।
ओके, अब देखिए ये इस सीट का सारा एबव एवरेज जो इस डेटा से ऊपर है, देखिए सेवन सिक्स सिक्स फाइव, छिहत्तर सौ पैंसठ, छिहत्तर पैंसठ के ऊपर का जितना भी वो सारा डेटा हाईलाइट हो गया। सेम इसका हम यहाँ पे अगर कोई भी चेंज करते हैं वैल्यू और बाहर क्लिक करते हैं, देखिए ये हाईलाइट हो गया क्योंकि वो इस वैल्यू के नीचे है। अब सेम जब हम वापस जाते हैं इस पर बिलो एवरेज, अगर हम बिलो एवरेज को यहाँ पे सिलेक्ट करते हैं, देखिएगा सेम चीज़ है, बिलो एवरेज है, मतलब इस एवरेज के नीचे का जो भी डेटा होगा वो हाईलाइट हो जाएगा। यहाँ पर हम सिलेक्ट करते, ये देखिए बिलो एवरेज ओके करने पे हमारा सेम ये हो जाता है। जितना भी इस एवरेज के नीचे, इस नंबर के नीचे का जितना भी डेटा है वो सारा यहाँ पे हाईलाइट हो जाएगा। इस तरीके से हमने conditional formatting में ये दो यहाँ के टॉप के जो बटन है वो हमने सारा सीख लिया। अब हम इसको सारे डेटा को क्लियर कर देते हैं। इसके लिए conditional formatting में जाएंगे और क्लियर रूल्स में जाके हम सारा इंटायर सीट से सारे चीज़ को क्लियर कर देते ताकि आगे की चीज़ें आपको समझ में आता है। अब देखिए आगे इसमें conditional formatting में डाटा बार, डाटा बार में क्या होता है कि जिसका डेटा ज़्यादा हाई होगा उसमें ज़्यादा कलर होगा, जिसका डेटा थोड़ा कम होगा, जिसकी वैल्यू कम होगी उसमें डेटा कम होगा। इसमें जाने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे सारे सीट को हाईलाइट कर देते हैं। conditional formatting में डेटा बार पे जाते हैं और मान लीजिए ये कलर ले लिया, इस पे आप देखिएगा जिसकी सैलरी ज़्यादा है उसकी सैलरी में ज़्यादा कलर है, जिसकी सैलरी कम है उसके में कम कलर है। जैसे अठहत्तर हज़ार सबसे ज़्यादा हाई सैलरी है तो उसमें ज़्यादा कलर है, है ना। और इससे भी कम जिनकी भी ये देखिए यहाँ पे बहुत कम कलर है, ये दो हज़ार या कुछ भी जो भी है पंद्रह सौ में बहुत कम कलर है यहाँ पर। तो डेटा बार का ये यूज़ है, इनको भी यहाँ से हम क्लियर कर देते हैं, ठीक है। आगे का जो है conditional formatting में कलर सीरीज, इसमें आप कलर से प्रोफेशनल तरीके से हम किसी सीट को बनाते हैं तो इन सारे फॉर्मेटिंग का यूज़ करके बनाते हैं। आगे है आपका इस कलर का, पहले हम डेटा को सिलेक्ट कर लेते हैं हमारी सीट को, और conditional formatting हम डेटा कलर स्केल को यूज़ कर सकते हैं, किस तरीके से कलर बताएगा। देखिए जिसकी ज़्यादा सैलरी है उसमें एक अलग कलर होगा, ग्रीन कलर है, उसके बाद एवरेज सैलरी जो उससे कम में होगी उसमें सेम कलर है, और कम कम में जो होगी उनमें अपने हिसाब से सेम कलर इनफिल्ट हो जाते हैं। ये हमारा यहाँ से बहुत ही बेसिक सी चीज़ें हैं, आपको बहुत जल्दी समझ में आ जाएगी। आगे इसको भी क्लियर करते हुए आगे बढ़ते हैं हम। सेम इसके आगे आप देखिए कंडीशन फॉर्मेटिंग में आइकन सेट। आइकन सेट मतलब होता है एरो के रूप में अगर किसी वैल्यू को आप प्रेजेंट करना चाहते हैं, मान लीजिए किसी आप बड़ी वैल्यू के एरो के रूप में प्रेजेंट कर सकते हैं। हम सीट्स यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे, उसके बाद में conditional formatting में हम आइकन सेट पे जाएंगे। मान लीजिए ग्रीन एरो के रूप में यहाँ पे सिलेक्ट करते हैं। यहाँ पे हमारा कुछ हैशटैग हैशटैग आ रहा है सेम, क्योंकि हमारी सीट में स्पेस कम है इस वैल्यू के लिए। यहाँ पर हम यहाँ पे इसको क्लियर कर लेते हैं। सारी वैल्यू को देखिए एरो के रूप में, जिनकी अप है उनके में ग्रीन है और जिनके में डाउन है मतलब हाई वैल्यू से नीचे है उनके में ये सारा रेड रेड आ रहा है। इसमें हम चाहें तो थोड़ा सा और भी कुछ चेंज कर सकते हैं। इसको सिलेक्ट करने के बाद सबसे पहले condition formatting, आइकन सेट, उसके अलावा भी जैसे मान लीजिए आप फ्लैग के रूप में दिखाना चाहते हैं, कोई और भी आइकन साइन कुछ भी लेना चाहते हैं, यहाँ पे डॉट डॉट लेना चाहते हैं, अगर इसको लेते हैं तो देखिए जिसकी सबसे हाईलाइट है उसकी यहाँ पे हाईलाइट हो जाएगी और बाकी के में सारे के ब्लैंक ब्लैंक आ जाएगा। तो इस तरीके से भी ये यहाँ पे शो करता है। तो इस तरीके से हमने ये सारी फॉर्मेटिंग को यहाँ पे सीखा। अब नेक्स्ट है हमारा फॉर्मेट एज आ टेबल, ठीक है। इसमें जो आपके डेटा है वो टेबल में आ जाएगा। इसमें हम सिलेक्ट करेंगे सारी टेबल को अपनी और एज ए टेबल में कोई भी कोई भी जो भी टेबल आपको अच्छी लग रही है उसको यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिए। मान लीजिए आपको ये अच्छा लग रहा है, ये सिलेक्ट कर लेते हैं, ओके करते हैं। ये देखिए ये सारे टेबल में आ गए। इसमें एक चीज़ बहुत अच्छी होती है कि सारे टेबल में जो भी रो कॉलम होते हैं उनमें हेडर का यूज़ होता है। इससे आप यहाँ पे और भी करेक्शन कर सकते हैं। मान लीजिए यहाँ पे नेम वाले में हम यहाँ पे जाते हैं, यहाँ पे देखिएगा एक हेडर यूज़ हो रहा है। इस पे जब क्लिक करते हैं हम तो इसमें दिखा है ए टू जेड, जो नाम है हमारे ए से लेके जेड तक, मतलब ए बी सी डी ऐसे आए या फिर जेड से ए तक आए, मतलब पहले जेड वाला लेटर आए, फिर वाई, फिर एक्स, ऐसे करके आए, या फिर कलर के थ्रू हम किसी को सिलेक्ट कर सकते हैं। तो हम इस तरह से मान लीजिए हमें जेड टू ए करना है, तो अब यहाँ देखिएगा ये जो पीछे से सारी चीज़ें यहाँ पे आना शुरू हो जाए। कॉलम भी है, इसमें भी हम कर सकते हैं। मान लीजिए लार्जेस्ट टू स्मॉलेस्ट करना है कोई भी हमें डिजिट, तो देखिए सबसे पहले बड़ा, फिर छोटा, फिर छोटा, फिर छोटा, ऐसे इस तरह से नंबर यहाँ पर आ जाएंगे। सेम इसी तरह से हर हेडर के ऊपर अपनी एक फॉर्मेटिंग होती है, उसको आप जैसे चाहें अपने हिसाब से यूज़ कर सकते हैं। इस टेबल का यही यूज़ होता है। इसको हटाने के लिए भी हम क्लियर यूज़ कर सकते हैं अपना क्लियर फॉर्मेटिंग के थ्रू।
और ये सारा यहाँ से क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ से हमने conditional formatting, format as table को समझ लिया है। अब आगे है हमारा सेल स्टाइल। सेल स्टाइल में आप अपनी सेल को किसी भी स्टाइल में यहाँ पे कर सकते हैं कन्वर्ट। अब मान लीजिए हम मुझे ये वाली सेल को यहाँ पर कुछ स्टाइल देना है, है ना, या फिर हमने ये वाली सेल को सबसे ऊपर वाली सेल को ले लिया है कि इसमें हम कुछ भी नया करेक्शन करने वाले हैं। तो सेल स्टाइल में हम जाएंगे इसको सिलेक्ट करने के बाद में। उसके अलावा हम यहाँ से कोई भी कलर वगैरह कैसे भी स्टाइल में ला सकते हैं। देखिए ये बहुत बेसिक सी चीज़ें हैं, आप इसको बार-बार यूज़ करेंगे तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएंगे। यहाँ पे सेल को सिलेक्ट करने के बाद हम सेल स्टाइल में जाके जैसी भी सेल को हम करना चाहते हैं वैसा यहाँ पे कर सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं आपको आज की conditional formatting, format as table और सेल स्टाइल को यूज़ करके आप अपने डेटा को बहुत ही खूबसूरत बना सकते हैं। आपकी जो प्रेजेंटेशन होगी उसको बहुत अच्छे से आप आ, समझ सकते हैं और बार-बार आप उसको जब इसको यूज़ करेंगे तो आपको ऑटोमेटिक ही इन चीज़ों का बहुत अच्छे से यूज़ करना आ जाएगा। तो इसी तरह से वीडियो को अगर आपको पसंद आई हो तो आप लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।